नमस्ते। आज जिस पाठ को हम पढ़ने जा रहे हैं उससे पहले हम यहाँ इस चित्र को देखेंगे। स्क्रीन पर आप एक चित्र देख रहे हैं, यह भारत माता का चित्र है। हम अपनी भारत की भूमि को मातृभूमि कहते हैं, मदरलैंड कहते हैं, क्योंकि इस धरती पर हमने जन्म लिया है और जन्मदात्री माँ कहलाती है। तो भारत देश को हम भारत माँ के रूप में देखते हैं और कुछ इस तरह की कल्पना की गई है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। आज जिस कविता को मैं यहाँ व्याख्या सहित समझाने जा रही हूँ वह है Vah Janambhumi meri. इसके कवि हैं श्री सोहनलाल द्विवेदी। श्री सोहनलाल द्विवेदी जी की इस कविता का पहले आदर्श वाचन किया जाएगा, उसके बाद कवि का संक्षिप्त परिचय दिया जाएगा। कविता की सप्रसंग व्याख्या करने के बाद जिस भी अंश का हम अर्थ समझते हुए उसकी व्याख्या करेंगे, उसके संभावित प्रश्न और उनके उत्तर भी आपको इस पाठ में मिलेंगे और उसके बाद केंद्रीय भाव को समझाया जाएगा और अंत में हम देखेंगे कि परीक्षा में इस पाठ से पिछले साल किस तरह का प्रश्न आया था। तो आइए पाठ शुरू करते हैं और इस पाठ को मैं Alpana Verma प्रस्तुत कर रही हूँ। आप मेरे YouTube channel Alpana Verma पर इसे देख सुन रहे हैं। एक बहुत ही लोकप्रिय कविता है, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, लहरों के डर से नौका पार नहीं होती। तो ये जो कविता है इसके बारे में बहुत चर्चाएँ हुई हैं पहले, और लोग ये समझते थे कि यह श्री हरिवंश राय बच्चन जी की लिखी कविता है, जबकि अखबारों में इसका स्पष्टीकरण आया था कि यह कविता पंडित सोहनलाल द्विवेदी जी की लिखी कविता है। पंडित सोहनलाल द्विवेदी जी, जिनका चित्र आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इनके बारे में अब हम जानकारी प्राप्त करेंगे। इनका जन्म कब हुआ? इनका जन्म आपकी पुस्तक के अनुसार 22 फरवरी 1906 है और विकिपीडिया और कुछ इंटरनेट पे जो वेबसाइट्स हैं वहाँ भी इनका जन्म 1906 दिया गया है, जबकि इनकी अपनी जो पुस्तकें हैं उनमें इनका जन्म इस प्रकार से बताया गया है। पंडित सोहनलाल द्विवेदी जी का जन्म संवत उन्नीस सौ बासठ की फागुन शुक्ल अष्टमी को हुआ। संवत को सन में बदलने की गणना के अनुसार जब हम संवत उन्नीस सौ बासठ को सन में देखते हैं तो यह सन 1905 होता है। तो जो सही जन्म वर्ष है वह 1905 है। आप परीक्षा के लिए अगर लिख रहे हैं तो आप वही लिखें जो आपकी पुस्तक में दिया गया है।
और जन्म स्थान है इनका तहसील बिंदकी, जिला फतेहपुर, उत्तर प्रदेश। इनकी शिक्षा काशी हिंदू विश्वविद्यालय से इन्होंने एमए किया और एलएलबी की। 1921 से इन्होंने लेखन कार्य शुरू किया। गांधी जी से ये बेहद प्रभावित थे। इनकी भाषा जो इनके लेखन में देखने को मिलती है वह परिष्कृत खड़ी बोली है, तो आप खड़ी बोली लिख दें, काफ़ी होगा। कार्यक्षेत्र अधिकार दैनिक पत्र जो लखनऊ से प्रकाशित होता था उसका संपादन कार्य किया और साथ ही साथ बाल सखा पत्रिका का भी इन्होंने संपादन कार्य किया। रचनाएं, पहला काव्य संग्रह भैरवी के नाम से प्रकाशित हुआ, यह 1941 में प्रकाशित हुआ था। कविता संग्रह इस प्रकार हैं: भैरवी, पूजा गीत, चेतना, प्रभाती आदि। बाल कविता संग्रह इनके इस प्रकार हैं: शिशु भारती, दूध बताशा, बाल भारती, बिगुल आदि। अन्य कृतियों के नाम इस प्रकार हैं: बासंती, विषपान, कुणाल आदि। उन्नीस सौ उनहत्तर में भारत सरकार द्वारा इन्हें पद्मश्री की उपाधि से नवाजा गया, उस पद्मश्री की उपाधि से सम्मानित किया गया। इनकी रचनाएं ओजपूर्ण और राष्ट्रीयता की परिचायक हैं। इन्होंने देशभक्तिपूर्ण कविताएं लिखी हैं। इन्होंने बाल उपयोगी रचनाएं भी लिखी हैं। साथ ही भारत देश, ध्वज, राष्ट्र प्रेम और राष्ट्रनेताओं के विषय की उत्तम कोटि की कविताएं भी लिखी और इसीलिए इन्हें भी मैथिली शरण गुप्त जी और दिनकर जी की तरह राष्ट्रकवि भी कहा जाता है। राष्ट्रकवि पंडित सोहनलाल द्विवेदी। इनकी मृत्यु 1988 में हुई। अब हम कविता का वाचन करेंगे। Vah Janambhumi meri, Vah Janambhumi meri, वह मातृभूमि मेरी। ऊंचा खड़ा हिमालय आकाश चूमता है, नीचे चरण तले पर नित सिंधु झूमता है। गंगा यमुना त्रिवेणी नदियां लहर रही हैं, जगमग छटा निराली पग पग पर छहर रही हैं। वह पुण्य भूमि मेरी, वह स्वर्ण भूमि मेरी, वह जन्मभूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी। झरने अनेक झरते जिसकी पहाड़ियों में, चिड़िया चहक रही है हो मस्त झाड़ियों में। अमराइयाँ घनी हैं कोयल पुकारती है, बहती मलय पवन है तन मन संवारती है। वह धर्म भूमि मेरी, वह कर्म भूमि मेरी, वह जन्म भूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी। जन्मे जहाँ थे रघुपति, जन्मी जहाँ थी सीता, श्री कृष्ण ने सुनाई वंशी पुनीत गीता। गौतम ने जन्म लेकर जिसका सुयश बढ़ाया, जग को दया दिखाई, जग को दिया दिखाया। वह युद्ध भूमि मेरी, वह बुद्ध भूमि मेरी, वह जन्मभूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी।
यह थी कविता और इसके कवि श्री सोहनलाल द्विवेदी जी। अब हम कविता को व्याख्या सहित समझेंगे और इस पाठ को मैं Alpana Verma प्रस्तुत कर रही हूँ। आप मेरे यूट्यूब channel पर इसे देख सुन रहे हैं। Vah Janambhumi meri कविता में कवि ने अपने भारत देश का गौरवगान और वहाँ की प्राकृतिक सुषमा और समृद्धि का वर्णन किया है। यह किस प्रकार की कविता है? यह देश प्रेम की कविता है जिसमें देश का गौरवगान किया गया है। अब जब हम व्याख्या के लिए लिखना शुरू करते हैं तो व्याख्या किसी भी पंक्ति या पंक्तियों या कविता के किसी अंश की जब व्याख्या करते हैं तो उसका संदर्भ भी लिखते हैं, संदर्भ और प्रसंग। तो संदर्भ में हम लिखेंगे कि ये पंक्तियाँ कहाँ से ली गई हैं और प्रसंग में लिखते हैं कि यह इस पंक्ति में या इन पंक्तियों में कवि क्या कहना चाहते हैं। और छोटी कक्षाओं में संदर्भ अलग से नहीं लिखने के लिए दिया जाता, सिर्फ प्रसंग में ही आप लिख देते हैं कि ये पंक्तियाँ कहाँ से ली गई हैं। तो जैसा भी आपको कक्षा में सिखाया जा रहा है आप वैसा कीजिए, और अगर आपको स्पष्ट नहीं है कक्षा में क्या कराया गया है तो जैसा मैं बता रही हूँ वैसा आप लिख सकते हैं। संदर्भ लिखिए सबसे पहले, उसमें बताइए प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी पाठ्यपुस्तक, आपकी पाठ्यपुस्तक का नाम जो भी है वो लिखें, या ये जो कविता है ये साहित्य सागर से ली है तो उसका नाम मैंने यहाँ लिखा, साहित्य सागर के पद्य खंड में संकलित कविता Vah Janambhumi meri से ली गई है, जिसके कवि श्री सोहनलाल द्विवेदी जी हैं। तो हमने रचना का नाम, रचनाकार का नाम लिख दिया। और अब ये जो संदर्भ है ये कविता के किसी भी अंश की व्याख्या से पहले आप लिख सकते हैं, क्योंकि ये तो एक ही रहेगा। अब प्रसंग जो है, जो भी अंश आपको व्याख्या के लिए दिया जा रहा है उसको समझकर, उसको पढ़कर प्रसंग उसके अनुसार आप लिखेंगे। तो जैसे ये जो पहली पंक्तियां हैं, ये जो पंक्तियां हैं इनमें कवि ने भारत के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन किया है, वहाँ की समृद्धि का वर्णन किया है। तो हम प्रसंग में इस तरह से लिख सकते हैं कि इन पंक्तियों में कवि ने भारत के प्राकृतिक सौंदर्य और समृद्धि का वर्णन किया है। तो कवि क्या कहता है? कहता है कि Vah Janambhumi meri, वह मातृभूमि मेरी। तो कवि अपनी जन्मभूमि भारत देश की बात करते हुए कहते हैं, क्या कहते हैं कि ऊंचा खड़ा हिमालय आकाश चूमता है। आकाश यानी स्काई, हिमालय, हिमालय पर्वत कहाँ खड़ा है? भारत देश के उत्तर में।
और नीचे चरण तले पर, चरण का अर्थ है पांव, पैर, पग, तले उसके नीचे, नित प्रतिदिन हमेशा, सिंधु सागर झूमता है। गंगा यमुना त्रिवेणी नदियां लहर रही हैं। गंगा और यमुना नदियों के नाम है, दो नदियां हैं, और तीसरी एक नदी है सरस्वती। इन तीनों का जो संगम है वह प्रयाग में होता है। प्रयाग अर्थात जिसको हम पुराना नाम इलाहाबाद है, तो उन तीनों नदियों का संगम त्रिवेणी कहलाता है जो कि प्रयाग में है। अब यहाँ सरस्वती का नाम नहीं दिए गए क्योंकि सरस्वती नदी लुप्त हो चुकी है। नदियां लहर रही हैं, जगमग छटा निराली पग पग छहर रही हैं। आगे मैं इसको समझाऊंगी तब आप सम, इसको अच्छे से समझ पाएंगे। पग का अर्थ है पाँव, पैर। पुण्य, वह पुण्य भूमि मेरी, वह स्वर्ण भूमि मेरी। स्वर्ण का अर्थ होता है सोना, और धरती सोना उगलती है। क्या है इसका अर्थ वह भी अभी हम समझेंगे। अभी हम सिर्फ कठिन शब्दों के अर्थ समझ से जाएंगे। तो पग, चरण, अमराइयाँ, अमराइयाँ तो आगे है, यहाँ नहीं है। जगमग का अर्थ है चमकदार, छटा का अर्थ है छवि, सिंधु का अर्थ है समुद्र, नित का अर्थ है प्रतिदिन, पुण्य भूमि यानी पवित्र भूमि, छहरना अर्थात बिखरना, स्वर्ण सोना धातु को कहते हैं, और स्वर्ण भूमि का आशय यहाँ पर है धन धान्य से परिपूर्ण भूमि। मातृभूमि वह भूमि जो माता के समान है। त्रिवेणी तीन नदियों का संगम, गंगा, यमुना और सरस्वती, जो प्रयाग में है। अब इसको हम अर्थ सहित समझते हैं। कवि अपनी जन्मभूमि भारत देश की बात करते हुए कहता है कि इसकी उत्तर दिशा में हिमालय पर्वत स्थित है, जिसकी ऊंची चोटियां आकाश को छूती दिखाई देती हैं, और यह हमारे देश के गौरव का प्रतीक है। इसके दक्षिण में स्थित हिंद महासागर भारत माता के चरणों को छूकर उन्हें पखारता हुआ, यानी उन्हें धोता हुआ, पखारता हुआ, मानो अपने सौभाग्य पर प्रसन्नता से झूमता लगता है। आगे कवि कहता है, गंगा यमुना त्रिवेणी नदियां लहर रही हैं, जगमग छटा निराली। जगमग छटा निराली, छटा में छवि, जगमग चमकती हुई। तो कवि कह रहा है कि इस देश में गंगा यमुना और सरस्वती जैसी पवित्र नदियों का अनोखा संगम है, जिनका चमकदार अद्भुत सौंदर्य चारों ओर फैला दिखाई देता है। ये पग पग छहर रही हैं, अर्थात ये निरंतर बह रही हैं।
वह पुण्य भूमि मेरी। भारत की भूमि को पुण्य भूमि भी कहा जाता है, क्योंकि इस धरती पर महान पुरुषों ने, ऋषियों और मुनियों ने जन्म लिया और वर्षों तपस्या की, जिसके कारण यह भूमि पुण्य फल देने वाली भूमि कहलाती है। वह स्वर्ण भूमि मेरी। स्वर्ण भूमि का आशय जैसे मैंने पहले बताया, धन धान्य से परिपूर्ण भूमि है और यहाँ बहने वाली नदियों के पवित्र जल से भारत की धरती सिंचित होकर हरी भरी और सुंदर दिखाई देती है। यह धरती भिन्न भिन्न खनिज पदार्थों, औषधि और वनस्पतियों से संपन्न है, इसलिए इसे इस भूमि को सोना उगलने वाली भूमि भी कहते हैं। या फिर आप इसे दूसरे अर्थों में ऐसे भी देख सकते हैं कि यहाँ की मिट्टी बहुत उपजाऊ है, जिसके कारण भरपूर फसल होती है, अर्थात वह सोना उगलती है, इसलिए भी इसे स्वर्ण भूमि कहा जाता है। तो यह भारत देश की भूमि स्वर्ण भूमि है। वह जन्मभूमि मेरी। इस देश ने, इस देश की मिट्टी में मैंने जन्म लिया है, या इस भूमि पर मैंने जन्म लिया है, इसलिए यह मेरी जन्मभूमि है। वह मातृभूमि मेरी। यह भूमि एक माँ के समान मेरा पालन पोषण करती है, यह मेरी मातृभूमि है। कवि के कहने का आशय है, ऐसा महान देश मेरी जन्मभूमि है और अपनी मातृभूमि पर मुझे गर्व है। यहाँ जो कुछ प्रश्न बन सकते हैं इस अंश से, वे इस प्रकार हैं। कवि किस भूमि की बात कर रहा है? कवि अपनी जन्मभूमि भारत माता की बात कर रहा है। कवि ने हिमालय के बारे में क्या कहा है? कवि ने हिमालय के बारे में बताते हुए कहा है कि यह पर्वत इतना ऊंचा है मानो आकाश को चूम रहा हो। यह हमारे देश का गौरव है और हमारे देश की रक्षा करता है। इस प्रकार आप लिख सकते हैं। एक अंक का है तो सिर्फ बीस शब्द लिख सकते हैं आप, दस से बीस शब्द लिख सकते हैं। स्वर्ण भूमि क्यों कहा गया है, इसका उत्तर, और पुण्य भूमि क्यों कहा गया है, इसका उत्तर आपको व्याख्या में दिया जा चुका है। अगला अंश पढ़ते हैं। झरने अनेक झरते हैं। झरने वाटरफॉल, जिसकी पहाड़ियों में, पहाड़ियों से गिरते हुए झरने। चिड़िया चहक रही हैं हो मस्त झाड़ियों में। तो जो पहाड़ों के वन्य क्षेत्र हैं या जो भी वन्य क्षेत्र हैं, हरे भरे क्षेत्र हैं, झाड़ियाँ हैं, पेड़ पौधे हैं, वहाँ चिड़िया यानी पक्षी जो है वो चहकते हैं।
जो कि प्रसन्नता का प्रतीक है। तो यहाँ इस अंश में भी कवि ने भारत की महिमा का, भारत देश की महिमा का गुणगान किया है, यहाँ के प्राकृतिक सौंदर्य के बारे में बताया है। तो कवि क्या कह रहे हैं? कवि कहते हैं कि भारत के पर्वतीय क्षेत्रों में बहते हुए झरने यहाँ की शोभा बढ़ाते हैं। आगे कहते हैं कि इन हरे भरे, इन हरे भरे वन्य प्रदेशों में चिड़ियों की चहचहाहट है। अमराइयाँ घनी हैं, कोयल पुकारती हैं। अमराइयाँ अर्थात आम के पेड़ों के बाग। आम के घने बागों में वसंत ऋतु के आने पर कोयल की मीठी कूक सुनाई देती है। बहती मलय पवन है, तन मन संवारती है। मलय पर्वत से आती हुई पवन, आती हुई हवा, पवन का अर्थ है हवा, और मलय का एक अर्थ चंदन होता है, लेकिन यहाँ मलय का अर्थ है मलयगिरी पर्वत। ये भारत के दक्षिण में है और मलयगिरी पर्वत के क्षेत्र में चंदन के पेड़ होते हैं, सैंडलवुड के पेड़ होते हैं, और वहाँ से जब पास होती हुई हवा बहती है तो वह अपने साथ चंदन की सुगंध लिए होती है। इसलिए कहते हैं कि बहती मलय पवन है, तन मन संवारती है। भारत के मलय पर्वत से बहने वाली शीतल और सुगंधित हवा सभी मनुष्यों के तन मन को स्फूर्ति और ताजगी से भर देती है। वह धर्म भूमि मेरी, वह कर्म भूमि मेरी। भारत को धर्म भूमि भी कहते हैं क्योंकि यहाँ अनेक धर्मों की स्थापना हुई है और उन धर्मों की शिक्षा से मनुष्य को एक नई जीवन दृष्टि मिली है। वह कर्म भूमि मेरी, भारत देश की भूमि मेरी कर्म भूमि भी है। वह जन्मभूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी। यह देश आ, मेरी जन्मभूमि है, मुझे जन्म देने वाली और माँ के समान मेरा पालन पोषण करने वाली इस मातृभूमि पर मुझे गर्व है। कवि किसे अपनी जन्मभूमि और मातृभूमि कह रहे हैं? तो आप उत्तर में लिख सकते हैं, भारत देश को अपनी जन्मभूमि और मातृभूमि कह रहे हैं। झरने कहाँ झरते हैं? भारत देश की पवित्र पहाड़ियों पर झरने झरते हैं। भारत की हवा कैसी है? भारत की हवा कैसी है और उसका हम पर क्या प्रभाव पड़ता है? भारत में बहने वाली हवा शीतल और सुगंधित है और यह हमारे तन मन को ऊर्जा, स्फूर्ति और ताजगी से भर देती है। इस तरह आप लिख सकते हैं।
आगे जो पंक्तियां हैं उनमें कठिन शब्दों के अर्थ मैंने नीचे लिखे भी हुए हैं। जब मैं स्क्रॉल करूंगी नीचे तो दिखाई दे जाएंगे आपको। यहाँ मैं पंक्तियां पढ़ते हुए कठिन शब्दों के अर्थ भी बताती जाऊंगी। जन्मे जहाँ थे रघुपति, रघुपति श्री राम को कहा है, भगवान श्री राम को। जन्मी जहाँ थी सीता, सीता श्री राम की पत्नी थी। श्री कृष्ण ने सुनाई, श्री कृष्ण द्वापर युग में हुए, भगवान विष्णु के अवतार हैं। वंशी पुनीत गीता, वंशी सुनाई थी यानी बांसुरी सुनाई थी, बांसुरी की मधुर धुन सुनाई थी। पुनीत गीता, पुनीत पवित्र को कहते हैं। गीता, गीता एक पुस्तक है जिसमें कुरुक्षेत्र के मैदान पर श्री कृष्ण ने अर्जुन को उपदेश दिए थे, पद्यात्मक उपदेश दिए थे, जिनका संकलन इस पुस्तक में है। तो ये पवित्र पुस्तक है गीता। गौतम ने जन्म लेकर, गौतम कौन है? महात्मा बुद्ध, जिसका सुयश बढ़ाया। किसका सुयश बढ़ाया? भारत देश का सुयश यानी कीर्ति। जग को दया, दया सिखाई, दया मीन्स काइंडनेस। जग का अर्थ है संसार, दुनिया। दिया, दिया का आप एक अर्थ देखते हैं वर्ब, देने के संदर्भ में, तो यहाँ देने के अर्थ में नहीं है, यहाँ पर दिया है दीपक, जो रोशनी फैलाता है, जिसकी लौ सब और प्रकाश करती है, तो दीपक, लैंप। वह युद्ध भूमि मेरी, वह बुद्ध भूमि मेरी, वह जन्मभूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी। तो ये अर्थ भी मैंने यहाँ कठिन शब्दों के लिख दिए हैं, आप देख सकते हैं। अब इन पंक्तियों को व्याख्या सहित समझते हैं। तो प्रसंग में आप लिख सकते हैं कि इन पंक्तियों के माध्यम से कवि ने भारत भूमि पर जन्म लेने वाले वीर महापुरुषों का वर्णन किया है। वे कहते हैं कि इस देश में रघुकुल में श्री राम का जन्म हुआ, जो मर्यादा पुरुषोत्तम है। उनका जीवन चरित्र मानव जीवन का सर्वोच्च आदर्श प्रस्तुत करता है। यहाँ सीता जैसी पतिव्रता धर्म परायण स्त्री का जन्म हुआ, जिन्होंने नारी धर्म का आदर्श स्थापित किया। उन्हें एक आदर्श स्त्री के रूप में देखा जाता है। द्वापर युग में श्री कृष्ण ने जन्म लिया और अपनी बंसुरी की, अपनी बांसुरी की मधुर धुन से सबको मोहित किया। उन्होंने प्रेम का संदेश दिया और साथ ही महाभारत के युद्ध में गीता का उपदेश देकर मनुष्य को निष्काम, आ, निष्काम कार्य करने की शिक्षा दी। निष्काम का अर्थ होता है जिसमें किसी आ, फल की आशा ना की जाए। तो मनुष्य को फल की इच्छा किए बिना कर्म करने की शिक्षा दी।
गौतम गौतम बुद्ध गौतम बुद्ध ने मानव को प्रेम और अहिंसा का पाठ पढ़ाया, बौद्ध धर्म की स्थापना की, उनके दिए ज्ञान के दीपक के प्रकाश से संसार रोशन हुआ, संसार आलोकित हुआ। पूरे देश में भारत देश का नाम और मान बढ़ाया। तो उनके संदेशों से, उनके प्रेम और अहिंसा के संदेशों से भारत देश की कीर्ति भी बढ़ी। बुद्ध ने लोगों को मोहमाया आदि विकारों से मुक्त होकर ज्ञान मार्ग पर चलने का संदेश दिया, सभी जीवों पर दया करने की सीख दी। वह युद्ध भूमि मेरी, वह बुद्ध भूमि मेरी। युद्ध भूमि क्यों कहा गया है? तो यहाँ कवि ने भारत भूमि को युद्ध भूमि इसलिए कहा है। इसके दो अर्थ हम लगा सकते हैं। एक यह कि कवि कहते हैं कि यह भूमि मुझे जीवन के संघर्षों से लड़ते हुए जीने का संदेश देती है, इसलिए वह मेरी युद्ध भूमि है। दूसरा अर्थ यह है कि भारत की भूमि पर बड़े-बड़े वीर महापुरुष पैदा हुए, जिन्होंने अपने देश की रक्षा के लिए वीरता का परिचय दिया और अपने प्राणों की बलि तक दे दी। इन वीरों से संसार के सामने धर्म, मर्यादा, करुणा और दया के आदर्श रूप प्रस्तुत हुए, जिसके कारण हम कह सकते हैं कि यह भारत भूमि युद्ध भूमि भी है, यह बुद्ध भूमि भी है, क्योंकि इस धरती पर शांति और अहिंसा के संदेश का प्रचार प्रसार हुआ, इसी धरती से हुआ। गौतम बुद्ध ने यहाँ बौद्ध धर्म की स्थापना की और उस धर्म का संदेश ही अहिंसा और प्रेम को फैलाना था। तो यह भारत भूमि बुद्ध भूमि भी है, क्योंकि यह धरती शांति और अहिंसा की वाहक है। यह धर्म और न्याय की रक्षक है। इस धरती पर कवि कहते हैं कि इस धरती पर मैंने जन्म लिया है, यह मेरी जन्मभूमि है। यह एक माँ के समान मेरी देखभाल करती है, इसलिए यह मेरी मातृभूमि है और इस पर मुझे गर्व है। अब यहाँ जो प्रश्न बनते हैं कि यह युद्ध भूमि क्यों कहलाती है या भारत भूमि को बुद्ध भूमि क्यों कहा है, तो ये सभी उत्तर यहाँ हमने समझ लिए हैं।
श्री कृष्ण ने सुनाई वंशी पुनीत गीता, इस पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। तो इस पंक्ति का आशय इस प्रकार है कि यह कवि यह कहना चाहते हैं कि यह वही पावन भारत भूमि है जहां भगवान कृष्ण ने जन्म लिया था, सभी को अपनी वंशी की धुन से मोहित कर दिया था और कुरुक्षेत्र के युद्ध में अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था, जिसमें मनुष्य को बिना फल की चिंता किए कार्य करते रहने का संदेश भी दिया है। इसी अंश से आप यह भी एक प्रश्न देखेंगे कि गौतम कौन थे, उन्होंने क्या उपदेश दिया था। गौतम बौद्ध धर्म चलाने वाले महापुरुष थे या बौद्ध धर्म की स्थापना करने वाले महापुरुष थे। उन्होंने लोगों को अहिंसा का पाठ पढ़ाते हुए सभी जीवों पर दया रखने का उपदेश दिया। भारत की भूमि को पावन क्यों मानते हैं? कवि भारत की भूमि को पावन इसलिए मानते हैं क्योंकि यहाँ श्री राम, सीता और कृष्ण तथा गौतम, राम, सीता, कृष्ण तथा गौतम जैसे महान अवतार अवतरित हुए। कवि ने भारत के लिए किन किन विशेषणों का प्रयोग किया है? तो इस पूरी कविता में अगर हम देखें तो कवि ने भारत के लिए जन्मभूमि, मातृभूमि, युद्धभूमि, स्वर्णभूमि, बुद्धभूमि, धर्मभूमि और कर्मभूमि जैसे विशेषणों का प्रयोग किया है। कविता का केंद्रीय भाव इस प्रकार आप लिख सकते हैं कि Vah Janambhumi meri कविता सोहनलाल द्विवेदी जी द्वारा लिखी गई है। इस कविता में कवि ने भारत की भौगोलिक, प्राकृतिक और आध्यात्मिक विशेषताओं का वर्णन करते हुए उसका गौरवगान किया है। उन्होंने देश की प्राकृतिक सुषमा और संपदा का वर्णन किया है, जिनसे यह देश सुंदर और समृद्ध बना है। उन्होंने भारत के गौरवशाली अतीत के विषय में बताते हुए यहाँ जन्म लेने वाले महापुरुषों के बारे में भी बताया है, जिनके जीवन चरित्र और उपदेशों से संसार में प्रेम, अहिंसा और निष्काम कार्य करने का संदेश फैला तथा साथ ही देश की कीर्ति भी बढ़ी। कवि ने अपनी जन्मभूमि को मातृभूमि, युद्धभूमि, स्वर्णभूमि, बुद्धभूमि, धर्मभूमि तथा कर्मभूमि जैसे विशेषणों का प्रयोग करते हुए राष्ट्र प्रेम का संदेश भी दिया है। तो ये केंद्रीय भाव है। अब कविता का क्या उद्देश्य है, इस कविता को लिखने के पीछे कवि का क्या उद्देश्य रहा है? तो हिमालय के समान अटल और उच्च विचार तथा समुद्र की तरह तरल प्रेमपूर्ण व्यवहार का वर्णन करते हुए भारतीयों में राष्ट्रीय गौरव की भावना जागृत करना कवि का उद्देश्य रहा है इस कविता के माध्यम से। वे चाहते हैं कि हर भारतीय श्री कृष्ण द्वारा दिखाए गए निष्काम कर्म के मार्ग पर चले और बुद्ध द्वारा दिए गए दया के संदेश को ग्रहण करे और अपने देश पर गर्व करे।
अब जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं यह एक प्रश्न है जो आपके प्रश्न पत्र में पिछले किसी साल आया था इसी कविता से। तो यहाँ अंश दे दिया गया है और लिखा है निम्नलिखित पद्यांश को पढ़िए और उसके नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर हिंदी में लिखिए। तो ये अंश है जो अभी अभी हमने पढ़ा है और इसमें पूछा गया है प्रस्तुत कविता किस प्रकार की है, इस कविता में किसका गुणगान किया है। तो बहुत ही आसान है इसका उत्तर। कवि ने भारत को युद्धभूमि बुद्धभूमि क्यों कहा है, समझाकर लिखिए। दो अंकों का प्रश्न है, ये भी आप लिख सकते हैं। अब प्रस्तुत कविता में जन्मभूमि की किन किन प्राकृतिक विशेषताओं का उल्लेख किया गया है, स्पष्ट कीजिए। तो अभी अभी हमने पढ़ा कि इस कविता में कवि ने भारत के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन किया है। कवि कहता है कि भारत एक ऐसा देश है जिसके उत्तर में ऊंचा हिमालय सुशोभित है और इसके दक्षिण में, अर्थात इन्होंने बताया कि हिमालय के कदमों में समुद्र बहता है, तो इसके दक्षिण में समुद्र है और भारत के वनों में, पहाड़ों में, वनों में चिड़िया चहकती हैं, वनों पहाड़ों से झरने बहते हैं और अमराई आम के बागों में कोयल कूकती हैं। मलय पर्वत से सुंदर सॉरी मलय पर्वत से शीतल और सुगंधित हवा बहती है जो सभी को आनंदित करती है। तो इस तरह से कविता में भारत के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन किया गया है। प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने भारत को किन किन महापुरुषों की भूमि कहा है, कविता का केंद्रीय भाव लिखते हुए स्पष्ट कीजिए। तो आपको कविता का केंद्रीय भाव लिखना है और उसमें यह बताना है कि भारत को कवि ने किन किन महापुरुषों की भूमि कहा है। भगवान श्री राम, श्री कृष्ण और गौतम बुद्ध के नाम उन्होंने यहाँ लिखे हैं। तो उन नामों का जिक्र करते हुए आप कविता का केंद्रीय भाव लिखकर स्पष्ट करेंगे। और केंद्रीय भाव अभी अभी मैंने बताया ही है। तो इस प्रकार यह पाठ आपका समाप्त हुआ। आपकी पुस्तक के अन्य पाठों के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक देख सकते हैं और मेरे चैनल पर Playlist भी आपकी पुस्तक के नाम से है, उसे भी देख सकते हैं। और किसी भी तरह का कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।